हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे हिंदी में फ़र्स्ट लेसन वर्णमाला के विषय में। वर्णमाला में हम सिर्फ़ अगर स्वर और व्यंजन जान ले तो इतना ही काफ़ी नहीं होता है, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में अक्सर जो है अघोष अघोष के नाम से स्पर्श व्यंजन पूछ लेते हैं या फिर अंतस्थ व्यंजन पूछ लेते हैं, ऊष्मा व्यंजन पूछ लेते हैं। तो इन सभी के विषय में हमें मालूम होना चाहिए कि वास्तविकता में स्वर और व्यंजन किसे कहते हैं और उसके अंदर स्पर्श व्यंजन क्या है, अंतस्थ व्यंजन क्या है। तो बहुत सारी जानकारी हम आपको अभी देने जा रहे हैं स्वर और व्यंजन के विषय में। बात करते हैं सबसे पहले स्वर की। तो अक्सर ये कंफ्यूजन रहता है कि स्वर कितने होते हैं। क्वेश्चन आता है, बच्चे लिख देते हैं थर्टीन, कुछ कुछ बच्चे इलेवन भी लिखते हैं, लेकिन वास्तविकता में जो स्वर होते हैं आ से आह तक नहीं माने जाते हैं, आ से अ तक माने जाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर स्वर अ से लेकर के अ तक इलेवन होते हैं। लास्ट के जो दो अंग और अह होते हैं, अंग को हम अनुस्वार कहते हैं और अह को विसर्ग कहते हैं, जिन दोनों का नाम हम अयोगवाह से ले सकते हैं। क्वेश्चन में आता है, दिया होगा और आपसे कहेगा कि अयोगवाह छाटिए, तो आपको अंग और आह छाटने हैं। अनुस्वार अलग है, विसर्ग अलग है, दोनों का एक अलग नेम है, वो है अयोगवाह। अयोगवाह के अंतर्गत अंग और आह दोनों आते हैं, लेकिन दोनों के नाम एक्चुअली में अलग अलग हैं। ठीक है, तो स्वर हो गए हमारे। उसके बाद हम बात करते हैं व्यंजन की। व्यंजन की बात कर लेते हैं। व्यंजन में यहां पर आप देख सकते हैं कि फाइव वर्ग दिए हुए हैं, जैसे का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग और पा वर्ग। ये पांच वर्ग आप देख सकते हैं लिखे हुए हैं। तो सभी में पांच पांच वर्ण हैं। का वर्ग में पांच, चा वर्ग में पांच, टा वर्ग में पांच, ता में और पा, इन सभी में पांच पांच जो है वर्ण लिखे हुए हैं। हम इन सभी को स्पर्श व्यंजन कहते हैं। लेकिन लास्ट में आप देखेंगे, ऐसे याद करना कि का से लेकर के ज्ञा तक बोल देना और कहना व्यंजन हो गया, ये काफी नहीं है। का से ज्ञा तक के अंदर कुछ स्पर्श व्यंजन है, जैसे कि आप देख सकते हैं का वर्ग, ये आपके पांच वर्ग दिए हैं, ये मां तक आपके हो गए स्पर्श व्यंजन। लेकिन आगे या रा ला व, ये भी है, इसी का अंग है, लेकिन इसको हम लोग अंतस्थ व्यंजन बोलते हैं।
स, श, स, ह, इनको हम ऊष्म व्यंजन कहते हैं। लास्ट में देखेंगे छ, त्र, ज्ञ, स्र, ये चार जो लास्ट में दिए गए हैं ये संयुक्त व्यंजन हैं, क्योंकि ये दो वर्णों के मेल से बने हुए हैं, संयुक्त व्यंजन। तो ये थे आपके स्वर और व्यंजन के अंतर्गत स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन, संयुक्त व्यंजन। इनको आप अलग-अलग लर्न करेंगे और अलग-अलग जैसे मैंने लिखा है ऐसे ही लिख सकते हैं। तो आइए बात करते हैं आगे, सघोष आघोष क्या होता है। अब हम बात करेंगे आघोष, शाघोष, अल्पप्राण, महाप्राण। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए काफी महत्वपूर्ण है। वैसे तो इसका ज्यादा यूजेस छोटे क्लासेस में नहीं देखा जाता, लेकिन जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं आपके उसमें ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सघोष और अघोष। पूछा जाता है, अक्सर हम नहीं पढ़े होंगे तो हमें नहीं मालूम होगा, क्योंकि सब छोटा से ज्ञा के बीच में ही सारा का सारा दिया होता है। तो स्वर हमारे, जैसा कि हम पीछे आपको बता चुके हैं, आ से औ तक 11 होते हैं और जो आपके व्यंजन हैं ये आपके जो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पर्श व्यंजन, जो कि मैंने पीछे आपको दिखाया। वर्ग मैंने आपको पीछे बताया क, च, ट, त, प, क, च, ट, त, प, ये पांच वर्ग आपके हैं जिसमें टोटल 25 आपके वर्ण हैं। अब आघोष कौन होता है, शाघोष कौन होता है, इसकी बात कर लेते हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं हर वर्ग का प्रथम और द्वितीय, हर वर्ग का प्रथम और द्वितीय, मतलब का वर्ग का ये क, ख, च, छ, ट, ठ, त, थ, प, फ, मतलब पहला और दूसरा ये जो है ये आघोष हैं, और बाकी के जो ये तीन बचे आपके, तीसरा, चौथा और पांचवा, तो ये जो तीसरा, चौथा और ये जो पांचवा आपके बचे, बचे हुए हैं ये तो आपके हो गए सघोष। तो आघोष पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा हो गया सघोष। लेकिन इनके साथ हम थोड़ा सा और जोड़ देंगे। पीछे हमने आपको पढ़ाया या, रा, ला, वा, श, श, ह, ये पढ़ाया, जिसमें आप देखेंगे कि या, रा, ला, वा, श अंतस्थ व्यंजन थे और ये श, स, श, श, स, ह ये उसमें व्यंजन थे। इसमें से हम ये ले लेंगे तीनों, स, श, श, स, ये अगर हम तीनों ले लें और हम इन वर्ग के साथ हम लिख सकते हैं तो ये आपके आघोष में ही माने जाते हैं। बचे कौन से? य, र, ल, व, ह, य, र, ल, व, ह, तो ये चार आपके अंतस्थ व्यंजन से, उसमें व्यंजन से ह लेकर के हमने दे दिया शाघोष को। तो शाघोष के अंतर्गत ये तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण भी होता है, साथ में या, र, ल, व, श, या, र, ल, व, ह, ये आपके होते हैं इसके साथ। और उसमें आप स्वर जो होते हैं, मैंने आपको ऊपर बताया ना, आप देख सकते हैं कि ऊपर लिखे हुए हैं आ से आह तक ये और या, र, ल, व, ह और प्लस आपके ये जो थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ जो वर्ड दिए हैं, इन सभी को हम लोग कहते हैं सघोष। ठीक है, पहला और दूसरा और बाकी तीनों जो सा दिए हुए हैं वो मिलाकर के होते हैं आघोष। तो आगे देखते हैं अल्प प्राण और महाप्राण, लगभग सब उसी में से हैं, कंफ्यूज नहीं होना है स्टूडेंट्स। देखिए अल्प प्राण में क्या होता है कि पहला, तीसरा और पांचवा अल्प प्राण में आपके विषम वर्ण होते हैं। विषम वर्ण में आप देखेंगे पहला क, तीसरा ग और पांचवा अंग। तो क, ग, अंग। वैसे तो क जो है ये आपका आघोष भी है पहला, ठीक है, पहला वर्ण जो होता है आघोष भी है, प्लस अल्प प्राण में भी पहला है। थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा, बाकी आप बहुत इजी है समझ सकते हैं कि फर्स्ट वाला भी आघोष इसमें और अल्प प्राण में भी आघोष है, लेकिन उसमें क्या था, फर्स्ट और सेकंड थे, इसमें आपके विषम चरण है, फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ वर्ण वाले आपके जो है, बाकी या, र, ल, व इसके साथ अंतस्थ व्यंजन जो ये आपके इनका नेम है अंतस्थ व्यंजन, ये चारों के चारों और प्लस फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ मिला के अल्प प्राण होते हैं। बाद में आपका ये है महाप्राण बचा हुआ है, तो महाप्राण आपका हो गया जब ये विषम चरण निकल गए तो सम चरण वाले बचे, यानी कि समवर्ण। तो द्वितीय और चौथी मतलब चतुर्थ, मतलब दूसरा और चौथा, मतलब ख, ग, छ, झ, ठ, ड, थ, ध और ये फ और ये भ, ये जो बचे आपके, और इनके साथ स, श श, ह, ये जो ऊष्म व्यंजन, इनको मिला दे तो ये महाप्राण होता है। साथ ही हम बात कर लेंगे ये जो श है कौन सा है, तालव्य है, ठीक है, ये आप जो देख रहे हैं जिसको हम षटकोण का श बोलते हैं, ये मूर्धन्य होता है क्योंकि बोलते समय हमारी जीवा जो है कहाँ कहाँ टच करती है, कैसे कैसे राउंड करती है, बोलते समय किधर स्पर्श करती है मुंह के अंदर, उस हिसाब से इनके नाम रखे गए हैं। अभी है सा, सा है तो ये दंत सा माना जाता है और ये जो ह है ये कंठ माना जाता है, क्योंकि इसको उच्चारण करने के लिए कंठ से ही हेल्प लेनी पड़ती है, मतलब ये गले से। ठीक है बच्चों, सो आगे देखेंगे का वर्ग जो होता है वो कंठ व्यंजन होता है, चा वर्ग तालव्य होता है। आप बोल के देखिएगा, तालव्य मतलब ये आपका तालु से रिलेटेड होते हैं, और ट, ठ, ड मतलब इनकी आवाज एक जैसी होती है, तो इनको हमने मूर्धन्य में रखा है। और दंत जो है ये बोलने के लिए आपको दांतों की जी, जो आपकी जीवा है वो दांतों को टच करती है, आप बोल कर देख सकते हैं ता थ द, आगे वाले दांतों में टच करके ही निकलेगी, तो इसको दंत हो गया। और ये जो है आपका हो गया पा, तो पा फा बा भा जब भी आप बोलेंगे तो आपके जो ओठ हैं, ओष्ठ हैं, उनका आपस में टचिंग होता है, मतलब उनकी हेल्प ली जाती है। तो इसलिए इनको उस श्रेणी में रखा गया है जिससे बोलने के लिए मुंह के अंदर जो आपकी जीवा होती है वो कहाँ टच करती है और कौन कौन से अंग आपके मुंह के अंदर के इनको बोलने में प्रयोग होते हैं, उसी हिसाब से इनके नाम रखे गए हैं। तो ये है इंफॉर्मेशन थी सघोष, अघोष, अल्प प्राण, महाप्राण। बाकी स्पर्श व्यंजन कौन है, उष्म व्यंजन कौन है, अंतस्थ व्यंजन कौन है, ठीक है। तो ये सब कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे वीडियोस आप तक पहुंचते रहें इसके लिए आप हमें सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। देखते रहिए Jagat classes Kakrabad. Thank you, bye bye.